निरुमा जी, दूसरी चीज़ ये हमने मार्क किया है कि जब भी हम भोजन लेने बैठते हैं तभी पूरे दिन का सारे सिटी का सारे आजू बाजू वाले के रिश्तेदार के सब रिपोर्ट उसी टाइम दिए जाते हैं। जब खाने बैठने हैं तभी चालू हो जाती है, तो पूरा खाना खाएंगे तब तक सब चलता है कि कौन आया था, क्यों आया था, क्या किया, क्या नहीं किया, किसके घर में क्या लाए, किसके घर में कौन आया, कब आया। ये कई बार तो ऐसा होता है कि जब मेरे को पता ही नहीं चलता है उसने क्या बोला, क्योंकि मैं तो मैं खाने में मग्न होता हूँ। मगर ये चीज़ मेरे लिए तो सही है, दूसरे के बारे में मेरे को पता नहीं है। आपको तो कई लोग मिलते हैं, क्या ये चीज़ सभी पति देवों के लिए सत्य है?
यह मेजॉरिटी सभी पति देवों के लिए ये प्रॉब्लम है, मेजॉरिटी।
हाँ। <laughs> तो इससे छूटने का कोई रास्ता बताइए। ये तो हर रोज़ चलता है, सुबह सांझ खाने के टाइम।
आपने एक नियम ले लेना, कहते हैं ना बाधा ले लेते हैं ना, ऐसी बाधा ले लेने का कि खाने के समय मैं बोल दूंगा नहीं और कानों से सुनूंगा नहीं।
हाँ। निरुमा, दूसरी बात बहुत भारी है।
आप मत बोलो, मुझे अकेले में खाने दो। खाना सब परोस दो टेबल पे, जितना है सारा ला दो। आप अप, अप, अपने रसोई घर में चले जाओ या अपने कमरे में चले जाओ, मैं चुपचाप खा लूँगा। कुछ नहीं मिला तो भी हरकत नहीं है, लेकिन ये आगे की बात सुनने की बात मुझे चलना नहीं चाहिए।
नहीं, उसके पीछे रीज़न क्या होगा निरुमा जी?
ये कहती है कि उसको हर स्त्री को समय कब अच्छा मिलता है, मौका कहते हैं ना, मौका, सुनहरा मौका।
हाँ।
वो तीन घंटे रसोई घर में रसोई बनाती है, अच्छा अच्छा उसको मालूम है पति को क्या क्या पसंद है क्या क्या नहीं, जो भी कुछ अच्छा अच्छा बनाती है।
हाँ।
तो उस समय पति जब थाली सामने आता है तो उस वक़्त वो अपनी पत्नी के सामने एहसानमंद होकर बैठता है खाने को, कितना अच्छा बनाती है।
हम्म,
तब उसको लगता है कि अभी जो मुझे कुछ कहना है, सच्चा कहना है, झूठा कहना है, इसके कान में पॉइजन डालना है या अमृत डालना है, जो भी कुछ डालना है, इसके लिए ये मौका सुनहरी मौका है।
हम्म।
वो खुद नहीं समझती है, लेकिन अंदर भीतर में उसके डीप डाउन सबकॉन्शियस माइंड में यह बटन दब जाता है।
वही वही नहीं तो उसको नहीं, इतना नहीं समझ में आता है कि बेचारा थका हुआ है, काम धंधे से आया है, कितना परेशानी, भूखा है, सुबह का गया शाम पे आया है, तो अच्छे भी खाने के समय उसको शांति से खाने दो। सब लोग कहते हैं कि खाने के समय शांति से खाओ, बातें मत करो और कुछ अपने अपना माइंड, अपना ब्लड प्रेशर सब नॉर्मल रहो, ऐसा करो तो इतना इमोशनल हो गए तो खाते खाते बीपी बढ़ जाएगा।
हम्म। और उसमें मैंने देखा है निरुमा जी, कई बार बात खाते समय अपने से यस और नो भी करा लेती है कि भाई ये बराबर है ने, अपने ये जाएंगे ने, आप ये करोगे ने, ये भी होता है निरुमा जी।
वही तो मौका है, उसे तो हम सुनहरी मौका कहते हैं।
हाँ,
आपके पास उसका आप खुद खुद चेक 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 लिख के रखती है, आपके सामने पेश करती है और आप खाते खाते खुश होके साइन भी कर देते हैं अंधे होके।
सिग्नेचर करा।
निरुमा जी ये बात बराबर है, पर मैं मौन रूम में भी तीन चार दिन जाके आई तो भी आई तो वैसे के वैसा हुआ।
मौन में भी गए तो भी ऐसे कैसा है। अब इसे क्या कर सकते हैं।
चुपचाप बैठी रहती हूँ मैं तो भी वो बोल, बोलती नहीं तो उसको पसंद नहीं आता है।
लो यही तो लो, आपका भी तो है कुछ,
निरुमा जी पिछले 40 साल से उसने जो हैबिट डाली है वो अभी बोलना बंद करे तो मेरा क्या हाल होगा। <laughs>
तो फिर उसको बोलने दो और आप सुनते रहो, और क्या।
नहीं, मैंने बोला कुछ ऐसा बोले कि मेरे दिल को अच्छा लगे। वो इसने ऐसा किया वैसा किया, उससे क्या मतलब, उससे तो कोई परेशानी बढ़ती है।
वो अपनी हैबिट से मजबूर है और आप अपनी हैबिट से मजबूर है। एटलीस्ट खाने के समय तो दोनों शांत रहो। आप ऐसा करो, वो जब खाना खाने आए तो आधा घंटे के लिए आप मौन ले लो और अपने कमरे में बजा कर दे बैठ जाओ, भगवान का नाम लेते और आप अपने हाथ से खा लो। उस समय आप उनको भूल जाओ, नहीं तो खाने के समय तो पत्नी सामने रहना ही चाहिए, तो ही खाना गले के नीचे उतरेगा।
नहीं, वो जब पीरसती है तो ही मैं खाता हूँ, उसने वो भी हैबिट डाल दिया है लास्ट 40 साल से।
तो अभी ये हैबिट को तोड़ो और अपने हाथ से ले लो, तो शांति से खाओगे तो कुछ हजम होगा।
हाँ।
अभी बुढ़ापे में हजम भी नहीं होगा।
निरुमा, ये जो ये जो बात चल रही है इसमें ऐसा कुछ है कि इम्प्रेशन जमाने के लिए भी ऐसा ये यूज़ हो सकता है, ये एक टेक्निक? ऐसे फ्रेंड्स में मैंने मार्क किया तो अ, दूसरे के सामने मेरी खुद की इम्प्रेशन बनाने के लिए मैं तीसरे पर्सन का रॉन्ग इम्प्रेशन डाल दूंगी, तो ऐसा हो सकता है?
होता है ना, ऐसा भी होता है।
तो ये
अपना इम्प्रेशन और बढ़ाने के लिए दूसरे को डाउन करते हैं।
तो ये
और ऐसा भी होता है स्त्रियों को कि दोनों, दो जने को बहुत अच्छा मेल जोल है तो उसको सहन नहीं होता, सहन नहीं होता है, तो उसमें उस उसमें तिराट डालने के लिए कुछ पॉइजन डाल देते हैं बीच में, तो दोनों में एक दूसरे का दोष देखना चालू हो जाता है।
तो इसमें मुझे तीनों जन का रोल कैसा होना चाहिए वो समझना है। जैसे कि इफ़ हम, मैं और मेरी फ्रेंड के बीच में तीसरा कोई तिरार डाल रहा है तो मुझे क्या रहना चाहिए अकॉर्डिंग टू ज्ञान एंड नॉर्मल लाइफ में, कि ताकि मुझे भी सफोकेशन ना हो जाए।
नॉर्मल लाइफ में ही होना चाहिए ना कि अगर हमारी फ्रेंडशिप, उसे कहा जाता है कि तीसरा कोई बीच में आ ही नहीं सकता है। या तो आप तो फ्रेंडशिप की बात करते हैं, लेकिन यहाँ तो पति पत्नी के रिलेशन में, सास और बहू के रिलेशन में, देवरानी जेठानी के रिलेशन में, दो भाइयों के रिलेशन में, दो पार्ट बिजनेस पार्टनर के रिलेशन में, हर जगह पे यह प्रॉब्लम आ सकती है। तीसरा तो कोई बीच में आने ही वाला है। तो हमें इतनी तो समझदारी होनी चाहिए कि कौन सी बात मेरे हित की है और कौन सी बात मेरे अहित की है। अगर इतना विवेक हमें नहीं रहा तो हम बहुत दुखी होंगे। किस बात को हम समझ अपनाएं और किसको हम न अपनाएं, जाने दे। इतना तो हमें सब सूझ होना ही चाहिए, उसकी डिमार्केशन डालना आनी चाहिए। कोई लाख हमको कुछ बात कहे, लेकिन हमारा खुद अपना, अपना खुद का तो कोई समझदारी का निश्चय होना चाहिए, निर्णय होना चाहिए। गलत बात कोई हमारे कान में डाले तो वो हमें सुनना नहीं चाहिए। हम कच्चे कान के नहीं हैं, किसी के कहने से हमारे कान कान में घुस जाए और सब बाजी बिगड़ जाए। इसमें तो बहुत स्ट्रांग रहना चाहिए। क्या जिस चीज़ से नुकसान ही होता है हमारा, औरों का, सबका, उस चीज़ को कोई महत्व नहीं देने का। सच्ची लाख सच्ची रही तो भी उसको कोई इम्पोर्टेंस नहीं है, जिससे कोई फ़ायदा नहीं है। हालांकि सच्ची झूठी कुछ होता ही नहीं है, सब सब अपने अपने मन मान, अपनी ही बिलीफ, अपनी ही मान्यता, अपनी ही लॉ बुक की सच्ची बात झूठी बात होती है। हर कोई अपना अपनी ही लॉ बुक लेके चलता है, खुद सच्चा मानता है वो लॉ बुक क्या हिसाब से, और औरों को भी मानने लगाता है, दूसरों को फोर्स करता है कि आप भी इस तरह से मानो। कोई ज़रूरी नहीं है हम किसी की बात माने।
इतना हमारी स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी होना चाहिए, किसी की बातों में आने की ज़रूरत नहीं है। जो सच्चा है, हमारा निश्चय है, हमारा गोल है, उस गोल पर हम ही, हमारी दृष्टि वहाँ रहेगी, उसको हम जरा भी चलित नहीं होने देंगे। समझ में आया बहन?
और निरुमा, ऐसा हुआ कि अ, मेरे से ऐसी गलती हो गई ताकि इन दोनों के बीच में तिराड़ पड़ गई, तो फिर मुझे वो अ, का बराबर कर देना है सिचुएशन, तो मुझे कैसे करना चाहिए? जैसे ये आंटी ने बात बढ़ा दी तो अभी इनका क्या रोल हुआ, उनको सुधारनी है अपनी गलती तो।
पहले तो उन्होंने पूरा एनालिसिस करना चाहिए कि मेरी गलती कहाँ हुई। जब उनको रियलाइज़ हुआ कि गलती हो गई, कहाँ हो गई, कैसे हो गई, तो जितना उल्टा चले उतना ही सुलटा आना चाहिए क्या। और उस पर पश्चाताप करना, प्रायश्चित करना, प्रतिक्रमण करना, तो उसमें से बाहर निकल सकते हैं। सामने वाला समझदार रहा तो जाकर माफ़ी मांगना चाहिए, और वो समझदार ना रहा, हमारी माफ़ी मांगने से उसका दिमाग और बढ़ जाता है, अहंकार और तेज हो जाता है, तो फिर सामने जाके माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है, मन में ही मांग लो। और हमारा हृदय से पश्चाताप होता है ना, उस उसके वाइब्रेशन जाते हैं सामने वाले को।
और निरुमा, मेरा दूसरा प्रश्न ये है कि मेरी और मेरी मम्मी के बीच में बहुत conflicts हो जाती हैं। जब हम लोग अलग रहते हैं तो दोनों के बीच में राग हो जाता है। अभी जैसे अलग है तो याद आती है मम्मी की और ऐसा, और जब भी मिलते हैं तो फाइट्स चालू, छोटी-छोटी बातों पे चालू हो जाता है हम लोग का।
यह यह नाता ही ऐसा है, जितने नाते नज़दीक के हैं वहाँ हमें अपेक्षा खड़ी हो जाती है। मम्मी पर हमारी मम्मी मिलती है ना, तब राग राग की वजह से वहाँ अपेक्षा खड़ी हो जाती है, एक्सपेक्टेशंस। और मम्मी पर तो बेटियों को हक लगता है, मेरा हक है, लेकिन हक का मतलब ये नहीं होता है कि उसको दुख हम दें। हमारी किसी बात से भी उसको दुख हो, हमारे किसी वर्तन से भी उसको दुख हो, यानी वो मैं और औरों की जगह, औरों के पास हम कुछ ऐसा नहीं बोलते हैं, ऐसा कुछ नहीं करते कि ताकि किसी को दुख हो। वहाँ बहुत शाने रहते हैं, लेकिन मम्मी के पास तो मेरी मम्मी है ना, मेरे मेरा हक है उस पर, जो भी चले चल, तो वो क्या कहेगी उसको, तो ज़रा बुरा लगेगा पर लेकिन तो थोड़ी देर के बाद वो भी भूल जाएगी और मैं भी भूल जाऊँगी। और भूल भी जाते हैं, लेकिन जो व्यवहार होता है ना, वह उचित नहीं होता है।
तो उतना ही रिस्पेक्ट रखो मम्मी से, पास हो या दूर हो।
ऐसा ही होता है। जब भी ये पहले नहीं होता था, जब भी हम लोग जॉइंट फैमिली में रहते थे तो ऐसे मम्मी के साथ इतना अटैचमेंट भी नहीं था और कुछ नहीं, नॉर्मल जैसे और औरों के साथ था वैसे ही। जब भी हम लोग सेपरेट हुए तो एक्चुअली मुझे ऐसे सफोकेशन होता कि मैं ये लेडी के साथ कैसे रह पाऊँगी, जैसे जैसे कोई अनजान के साथ रहने वाली हूँ ऐसा कुछ फील हो रहा था। और और अभी जब कि उनके साथ में ही रहती हूँ तो जैसे पता नहीं क्या कि सबका प्रेम जैसे उस पर आ गया, सबका गुस्सा जैसे उस पर आ गया, ऐसा कुछ <laughs> हो रहा है।
नहीं, यही हम ना समझ है ये। मदर तो मदर ही, माँ तो माँ ही है आखिर। उसका उसका कैसे एक एक भी दोष उसका नहीं देखना चाहिए। माँ है आखिर में, वो चाहे कुछ भी कहे, उसको हक है। हमारा माँ, बच्चों को हक नहीं है ऐसा। माँ माँ कुछ भी कहे, मारे, गाली दे, कुछ भी करे, उसको अधिकार है, उसका ऋण है। इसलिए बच्चों का क्या ऋण है माँ पर, ऊपर से परेशानी और बढ़ा देते हैं।
हर हर टाइम ऐसा नहीं
तो क्या क्या ऋण किया आपने माँ पर?
रूण तो नहीं, लेकिन हम भी तो उनका हेल्प आते हैं। और कभी कभी तो निर्मा बहुत हो जाता है तो बहुत सामने भी भूल भूल जाता कि एक्चुअली पहले का रिकॉल करते ऐसा लगता है कि पहले क्या हम लोग नहीं थे, जब भी उनको पार्टीज़ वगैरह में जाना था तो तभी हम लोग याद भी नहीं आते थे। अभी जब भी जॉइंट फैमिली का मैं रिकॉल करती हूँ तो ऐसे ही होता है कि वेयर वाज आई, और अभी जैसे, और वो बहुत ही फील होता है कि जब भी उन लोग को पार्टीज़ में कि जाना होता था, उन लोग को अपनी मीटिंग्स में, सोशल्स में जाना होता था, तभी बच्चे याद नहीं आए। और अभी जब भी काम करने के लिए बेटी बड़ी हो गई, अभी काम चाहिए तो मित्तल ऐसे कर, मित्तल ये कर, मित्तल वो कर, ये मत कर, ये मत कर, हर बात की टोक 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 टोक।
वो हर माँ को ऐसा रहता है कि मेरी, हर माँ को ऐसा अपनी बेटी के लिए रहता है कि मेरी बेटी को इतना अच्छा सिखा दूँ, इतना अच्छा सिखा दूँ, ताकि ससुराल में जाके मेरा नाम ना खराब हो और उसका उसको तकलीफ नहीं।
वो भी खुद के, वो भी खुद के लिए, खुद के नाम के लिए, मेरे लिए कुछ कुछ नहीं।
खुद आपके लिए भी है ना, आपको भी तकलीफ ना हो, सास की सुननी ना पड़े, सास की सुननी ना, नहीं तो बहुत सुनना पड़ता है सास का,
उससे ज़्यादा तो इम्पोर्टेंस उसकी इम्प्रेशन का है कि मेरी इम्प्रेशन ख़राब ना हो।
वो भी हो सकता है।
लेकिन माँ बे, बेटी की खुशी से ज़्यादा इम्प्रेशन की खुशी नहीं हो सकती है। जब उसकी जब वो बेटी डिवोर्स लेके घर पर वापस आती है ना, तब पता चलता है कितनी दुखी होती है माँ। पापा या भाई बहन और कोई किसी से ज़्यादा, सबसे ज़्यादा दुखी माँ होती है।
उन्हें वो मैरिज की बात तो दूर की है, लेकिन अभी की लाइफ का जो तो कुछ उनको सोचना चाहिए, सभी मैरिज के बाद का ही लाइफ का सोचेंगे।
वो हर माँ को बेटी पैदा होते ही मैरिज के लाइफ का ही सोचती रहती है। ये हर माँ का ऐसा है, पैदा हो ही तब से बेटी की मैरिज की बात, उसको कैसा लड़का मिलेगा और उसको कैसे खर्चा कहाँ से लाएंगे, कहाँ से पैसा, कहाँ से मैं गहने लाऊंगी, कैसे करूँगी, यही बेचारी सोचती रहती है। अच्छी पढ़ाई के लिए भी यही सोचती है, अच्छी पढ़ाई पढ़ेगी तो अच्छा उसका दूल्हा मिलेगा। हर माँ को पूछ के आओ, नहीं पढ़ाई ले पढ़ाई नहीं करेगी तो उसको दूल्हा अच्छा कहाँ से मिलेगा, मेरी बेटी सुखी नहीं होगी फिर।
निर्मा ये मेरा पॉजिटिव्स क्यों नहीं देखती, लेकिन जितना भी काम करते हैं उसमें पॉजिटिव्स भी तो उनको देखना चाहिए। हर बार नेगेटिव, दस आइटम बनाई तो नौ आइटम अच्छी बनी वो नहीं दिखेंगी, वो एक आइटम जो बिगड़ी उसी पर क्यों ये बिगड़ गया, क्या हुआ।
ये ह्यूमन नेचर है। किसी ने अपने पर लाख उपकार किए हो ना, वो हम भूल जाते हैं, और एक आधी कोई गलती हो गई, एक आधा उपकार हो गया तो लाख भूल जाते हैं, और एक उपकार दिमाग में इतना सारा घुस जाता है कि उसके वजह से इतना उस पर द्वेष होता है, इतना उसको नेगेटिव देखते हैं, उससे दुश्मनी मोल लेते हैं। यह राग द्वेष का फल है। जहाँ जितना राग है, अटैचमेंट है, वहाँ उतना ही हेट्रेड आएगा। यह नियम है, ये नेचर के कुदरत के नियम है। इसमें आप कितना भी अकल लगाने जाओ, बुद्धि लड़ाने जाओ, काम नहीं आएगी। और हम जो बताते हैं यह बुद्धि का मार्ग नहीं है, यह हृदय से समझने का मार्ग है। हार्टली आप लो बात को, हार्टली जाओ।
हार्टिली में निर्मा राग हो जाएगा।
क्या कहा?
हार्टिली में तो वापस अटैचमेंट हो जाएगा मम्मी के साथ।
नहीं, हार्टी ऐसे उसे हार्टली नहीं कहते हैं। हार्टली यानी बुद्धि नहीं आती है बीच में।
किसी के साथ रिलेशंस है उसके साथ बीच में बुद्धि नहीं आती है, पॉजिटिवनेस आता है, नेगेटिविटी नहीं आती है। उसे हार्टिली कहते हैं। उसके लिए कभी उसका गलत नहीं सोचते हैं, उसका बुरा नहीं सोचते हैं। यहाँ तक कि उस उसको हमारे से इतना भी दुख हो वो सह नहीं सकते। किसी के भी लिए जो हार्टिली रहता है ना, उसको सबके लिए ऐसा रहता है।
और निरुमा ये कंपैरिजन का क्या किया जाए? मम्मी हर बात में मेरी फ्रेंड्स लोग के साथ कंपैरिजन कर दिया, और वो भी एक जन का एक पॉइंट, दूसरी का दूसरा पॉइंट, और उसको सभी के सौ पॉइंट्स मुझे मुझे अकेली में चाहिए। <laughs> ये थोड़ी हो सकता है। एक एक का बताएगी, रिंकल ये अच्छा करती है, ममता का ये अच्छा है, ये सामने नहीं बोलती है, <laughs> तो मुझे क्या करना चाहिए उसमें?
<laughs> कुछ नहीं, बुरा नहीं लगाना चाहिए। मम्मी को इतना कहना चाहिए कि ठीक है मम्मी, सौ जन के मेरे अकेले में नहीं आए आए हैं, लेकिन मैं कोशिश जरूर ज़रूर करूँगी। अगर सौ के सौ गुण अगर सबके मेरे में आ गए तो मैं सीता माता बन जाऊँगी।
<laughs> तो उस टाइम में तो मैं सामने सुना देती हूँ कि उसको ए, एक जन को ले लो, अपने साथ रखो दस दिन, तो पता चल जाएगा कि मैं कितनी अच्छी हूँ।
<laughs> कोई कुछ बनता नहीं, कोई रखता नहीं और कोई आ रहने को आता भी नहीं है। जिसका जहाँ हिसाब है वहाँ ही रहेगा।
तो अभी निरुमा क्या किया जाए? मुझे बहुत ही उनके दोष दिखाई दे रहे हैं कि ऐसे हम द्वेष ही द्वेष आ रहा है। जब भी मैं उनका नेगेटिव सोचने जाती हूँ तो ऐसा लगता है कि ये इन्होंने कुछ बाकी नहीं रखा। तो मुझे
नहीं, द्वेष नहीं करना चाहिए, उसके लिए पश्चाताप करो, प्रायश्चित करो, माफ़ी मांगो। जहाँ जहाँ गलती है, जहाँ जहाँ आपने मम्मी का दोष देखा हो, उसके लिए जहाँ जहाँ द्वेष आया हो, वो सारे अपना इंट्रोस्पेक्शन करके उसको सब देखो और उसको उखेड़ के फेंक दो, उखाड़ दो वो सारे चीज़ों को। पॉजिटिव रखो। माँ है आखिर में, सर्वस्व है माँ हमारी। शादी होने के बाद पति होगा, लेकिन अभी तो माँ है। फिर भी माँ का रिश्ता ऐसा है कि ज़िंदगी भर वो अलायदा ही रहता है, उसका स्थान सबसे अलग है, ऊंचा है।
वो तो आप जब माँ बनोगी तब समझोगी।
वो निरुमा मम्मी और पापा के बीच में जब भी झगड़ा होता है तभी भी मुझे मम्मी का ही दोष दिखाई और एक्चुअली ऐसा होता है कि पापा के दोष होते ही नहीं हैं, मम्मी की वजह से झगड़ा स्टार्ट होता है।
जो भी हो, लेकिन कितना भी मम्मी पापा झगड़ा करते हो, लेकिन आखिर में दोनों एक हो जाते हैं और बच्चे खाने खा खा हैरान हो जाते हैं, खाम खा परेशान।
हम लोग, मैं और मेरा भाई इतने डर जाते हैं उस टाइम पे कि पढ़ाई में ध्यान नहीं रहता भाई का, तो कि ऐसे जैसे बहुत बड़ा बतंगर बन गया वैसा लग रहा है।
आए नहीं हो तो थोड़ी देर के बाद दोनों हंसते कूदते टीवी देखते हैं, चाय पीते पीते।
<laughs> वही होता है।
उसको पोपट मस्ती कहते हैं, थोड़ी झगड़े हैं। दो चार बार हुए तो समझ लेना है कि ये तो ऐसा ही होता है, इसमें कोई ज़्यादा महत्व नहीं है।